क्या आपका भी whatsapp में मैसेज भेजने पर ब्लू टिक नहीं लग रहा है, ब्लू टिक नहीं शो कर रहा है, जबकि अगला पर्सन आपके मैसेज को देख भी लेता है और आपको पता भी नहीं चलता कि आपका मैसेज देखा या नहीं? तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप आसानी से कैसे इसे ठीक कर सकते हैं ताकि आपके मैसेज को कोई भी देखे और आपको तुरंत पता चल जाए। तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। सो इस वीडियो को पूरा देखिए। So guys, I am FIROZ BADSHAH, you are watching our YouTube channel FIROZ BADSHAH Art. चल वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में whatsapp ऐप को ओपन करना है। चल मैं ओपन करता हूं, आपको भी ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद मैं आपको दिखाता हूं लाइव कि हमारे में वो समस्या है या नहीं, जैसे कि मैसेज करने पर ब्लू टिक लगता है या नहीं। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मैसेज करता हूँ, जो कि यहाँ पर शो करा होगा मैसेज चला गया है, जो कि आपके सामने शो करा होगा टिक लग गया है, डबल टिक, लेकिन ब्लू टिक नहीं लगा है। यहाँ पर क्या करता हूँ, इस फोन में देख लेता हूँ मैसेज, फिर भी आपके सामने शो करा होगा ब्लू टिक नहीं लगेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि यहाँ पर मैंने मैसेज को भी देख लिया है, आपके सामने यहाँ पर शो करा होगा हाई मैंने देख लिया, और यहाँ पर शो करा होगा हाई में यहाँ पर शो करा होगा ब्लू टिक नहीं लगा है, आप यहाँ पर देख लेंगे। फिर एक और मैसेज करते हैं आपके सामने, यहाँ पर सेंड करते हैं। सेंड करते ही आपके सामने शो करा होगा आ चुका है, आप यहाँ पर देख लेंगे। लेकिन यहाँ पर शो करा होगा इस वाले फ़ोन में ब्लू टिक नहीं लगा है। आपका भी इस तरह का समस्या है तो आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है, इस फ़ोन को रख देते हैं। इसके बाद जिस फ़ोन में ये समस्या है उस फ़ोन को लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपके सामने शो करा होगा ऊपर में एक थ्री डॉट होगा, आप यहाँ पर देख लेंगे। आपको यहाँ पर क्या करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने शो करा होगा सेटिंग्स, आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा प्राइवेसी, प्राइवेसी पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा आपके सामने रीड रिसिप्ट, आप यहाँ पर देख लेंगे। आपको यहाँ पर क्या करना है, रीड रिसिप्ट वाले ऑप्शन शो करा होगा, आपको यहाँ पर शो करा होगा एक बटन होगा इनेबल का, आपको इसे ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद आपके सामने शो करा होगा ऑन हो चुका है। इसके बाद मैं आपके सामने मैसेज फिर से करता हूँ, आपके सामने यहाँ पर शो करा होगा जो कि ब्लू टिक लग जाएगा आपके सामने। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मैसेज करता हूँ हाय या कुछ भी यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इस वाले फ़ोन को लेता हूँ, इसके बाद रीड कर लेता हूँ, यानी कि देख लेता हूँ, जो कि यहाँ पे शो करा होगा देख लिया, यहाँ पर शो करा होगा ब्लू टिक लग चुका है, आप यहाँ पर देख लेंगे। और भी मैसेज कर देता हूँ आपके सामने दिखाने के लिए। यहाँ पर फटाफट कोई भी मैसेज करता हूँ आपके सामने, यहाँ पर शो करा होगा सभी मैसेज यहाँ पर शो करा होगा आपके सामने ब्लू टिक लग चुका है, यानी कि इस वाले फोन में शो करा होगा आ चुका है और यहाँ पर ब्लू टिक लग चुका है। अगर मैं इसको क्लोज भी कर देता हूँ फिर भी यहाँ पर ब्लू टिक लग जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मैसेज करता हूँ, मैसेज करने के बाद whatsapp में आ जाएगा मैसेज, ओपन करूँगा whatsapp को, ओपन करने के बाद रीड करूंगा, यानी कि मैं देख लूंगा। देखने के बाद यहाँ पर शो करा होगा ब्लू टिक लग चुका है और यहाँ पर मैसेज भी चला गया है। इस तरह जो है आप आसानी से इस समस्या का समाधान कर सकते हैं बड़ी आसानी से, जो कि आपके सामने मैंने करके दिखा दिया है। इस तरह आप कर लेंगे तो आपका भी ठीक हो जाएगा, ब्लू टिक लग जाएगा। जब कोई बंदा देखेगा ऑटोमेटिक यहाँ पर शो कर जाएगा ब्लू टिक, नहीं तो आपके सामने इस तरह से शो करेगा। जो पहले यहाँ पे शो करा होगा दो मैसेज में नहीं शो कर रहा था, ये समस्या था इसकी वजह से नहीं शो कर रहा था, मैंने आपके सामने ठीक करके दिखा दिया है। इस तरह जो है आप आसानी से whatsapp में अगर आपका मैसेज का ब्लू टिक नहीं होता है, यानी कि मैसेज चला जा रहा है, डिलीवर हो जा रहा है, बंदा देख भी ले रहा है, लेकिन आपका मैसेज का ब्लू टिक नहीं शो कर रहा है, इसलिए आपको पता नहीं चलता कि आपका मैसेज देखा गया या नहीं। तो आप इस तरह ठीक कर सकते हैं बड़ी आसानी से। तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.